हेलो फ्रेंड्स, मैं yogendra pal singh from government polytechnic Badaun. आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ पॉलीएथिलीन की मैन्युफैक्चरिंग हम इंडस्ट्रियल लेवल पर किस तरह से करते हैं या उसको इंडस्ट्री में हम किस तरह से फॉर्म करते हैं, जिसमें हम HDPE और LDPE जो इसके कोपॉलीमर्स हैं इनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं हिस्ट्री ऑफ पॉलीएथिलीन। पॉलीएथिलीन की हिस्ट्री क्या है कि पॉलीएथिलीन जो है वो हमारा एक एडिशन पॉलीमराइजेशन है, क्योंकि इसमें हम एथिलीन के कई सारे या बहुत सारे मोनोमर्स जो हैं उनका यूज़ करके पॉलीमराइजेशन कराते हैं और इसमें कोई भी हमारा बाय प्रोडक्ट नहीं बनता है, इसलिए ये एडिशन पॉलीमराइजेशन इसमें होता है। सबसे पहले फॉसेट ने 1935 में, अ, पॉलीएथिलीन को, अ, बनाया था या उसको <clears throat> प्रोड्यूस किया था। इसके बाद 1950s में जो पॉलीएथिलीन है उसका कॉमर्शियली यूज़ किया गया, अ, हाई प्रेशर पर, जिसको हम LDPE बोलते हैं। इसके बाद 1954 में जिगलर नाटा जो दो साइंटिस्ट थे उनके द्वारा मेटल ऑक्साइड कैटलिस्ट और एल्युमिनियम एल्काइल, अ, के साथ इसको, अ, लो प्रेशर पर और हाई टेम्परेचर पर इसको मॉडिफाइड करके बनाया गया, जिसको हम HDPE या हाई डेंसिटी पॉलीएथिलीन कहते हैं। पॉलीएथिलीन का स्ट्रक्चर जो है बहुत ही सिंपल होता है और ये बहुत ही अच्छा और यूज़फुल मटेरियल है, जिसको हम, अ, कह सकते हैं इसके प्रॉपर्टीज़ के बेस पे इसको अगर हम डिफ़ाइन करना चाहें तो हम कह सकते हैं कि लो कॉस्ट है, एक्सीलेंट इलेक्ट्रिकल इंसुलेशन प्रॉपर्टीज़ होती हैं इसमें और बहुत वाइड रेंज है इसके, बहुत सारे कोपॉलीमर्स हैं जैसे हम कह सकते हैं L D P, L L D P, H D P, U M H D P etcetera. इसके साथ ही, अ, इसकी जो, अ, प्रॉपर्टीज़ हैं, केमिकल रेजिस्टेंस प्रॉपर्टीज़ की काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है और प्रोसेसिबिलिटी भी अच्छी होती है, टफनेस इसमें मटेरियल में आपको मिलेगी, फ्लेक्सिबिलिटी भी है, ट्रांसपेरेंसी भी है। तो हम कह सकते हैं कि ये हमारा एक वर्सेटाइल मटेरियल है जो बहुत सारे प्रोडक्ट बनाने में हमारा यूज़ होता है। ये इसकी केमिकल रिएक्शन है जिसमें हमने एन मोनोमर्स लिए हैं, C H two double one C H two, ये एथिलीन के मोनोमर हैं हमारे। और जब हम इनका पॉलीमराइजेशन कराते हैं, पॉलीमराइजेशन हमारा कैसा होता है, एडिशन पॉलीमराइजेशन।
एडिशन पॉलीमराइजेशन हम इसका कराते हैं तो हमारी एक चेन बन जाती है, या लीनियर हम कहते हैं लीनियर पॉलीमर चेन बनती है एथिलीन मोनोमर की, जो हमारा कहलाता है पॉलीएथिलीन। ये इंडस्ट्रियल फ्लोशीट है जिसमें हम सीखेंगे पॉलीएथिलीन या LDPE या HDPE हमारी किस तरह से हम इंडस्ट्री लेवल पर फॉर्म करते हैं। सबसे पहले देखिए हमें इसमें ज़रूरत होती है एथिलीन मोनोमर की। तो एथिलीन मोनोमर को हम डायरेक्ट क्रूड ऑयल से फॉर्म करते हैं, क्रूड ऑयल से हम लेते हैं। क्रूड ऑयल से लेने के बाद में अगर हम बात करें LDPE की, तो LDPE में हमने बताया कि हाई प्रेशर हमारा इन्वॉल्व होता है। तो हम क्या करेंगे, हाई प्रेशर के साथ में इसको रिएक्टर में ले जाएंगे और रिएक्टर में इसका एडिशन पॉलीमराइजेशन कराते हैं, जहां पर हमारा टेम्परेचर जो है वो hundred to two hundred degree centigrade रहता है और प्रेशर हमारा जो है वो three thousand, near about three thousand atmospheric pressure हमारा रहता है, जिसमें हमारा एडिशन पॉलीमराइजेशन होता है। इसके बाद जो नेक्स्ट है हमारा फ्लैश ड्रम। रिएक्टर से निकलने के बाद हमारा जो सॉल्यूशन होता है, सॉल्वेंट है, वो हमारा जाता है फ्लैश ड्रम में। फ्लैश ड्रम में जो वेपर्स होती हैं वो हमारी चली जाती हैं ड्रायर की तरफ, पास हो जाती हैं। इसके बाद जो हमारा स्लरी होता है वो हमारा फ़िल्टर की तरफ चला जाता है या फ़िल्टर में पास हो जाता है। जो हमारा डाइलुएंट्स हैं या जो वेपर्स हैं वो ड्रायर में जाकर इकट्ठी होती हैं। उसके बाद इसको हम ले जाते हैं फ्रैक्शनेटिंग कॉलम में। फ्रैक्शनेटिंग कॉलम हमारे यहाँ पर दो यूज़ होते हैं या सीरीज़ में लगे होते हैं। फर्स्ट जो फ्रैक्शनेटर कॉलम होता है हमारा, उसमें जो लाइट एंड्स हैं यानी कि जो वेपर्स हैं सॉल्वेंट में हमारे या जो डाइलुएंट्स है उसमें तो तीन चीज़ें होती हैं। एक हमारी वेपर्स होंगी, एक हमारा डाइलुएंट्स लिक्विड फॉर्म में होगा और हैवी एंड्स होंगे। तो लिक्विड एंड्स को हम क्या करते हैं, फर्स्ट जो हमारा फ्रैक्शनेटिंग कॉलम है उसमें से इसको रिमूव कर देते हैं। इसके बाद जो रेस्ट हमारा डाइलुएंट्स और हैवी एंड्स बचते हैं उसको हम सेकंड फ्रैक्शनेटिंग कॉलम से हैवी एंड्स को रिमूव करके और जो डाइलुएंट्स हैं उनको वापस हम क्या करते हैं, रिसाइकिल कर देते हैं। इसके बाद जो यहाँ पर हमारा फ्लैश ड्रम से स्लरी था, उस स्लरी को हम क्या करते हैं, फिल्ट्रेशन कराते हैं। यहाँ पर हमारा फिल्ट्रेशन सेक्शन लगा हुआ है। फिल्ट्रेशन कराने के बाद में जो हमारा वाटर होता है वो इसमें से क्या होता है, रिमूव हो जाता है और उसको भी हम फर्दर क्या करते हैं, रिसाइकिल कर देते हैं।
रिसाइकिल करने के बाद में जो हमारा यहाँ से फिल्ट्रेशन के बाद वेट पॉलीमर मिलेगा, उसको हम क्या करते हैं, ड्राइंग सेक्शन में ले जाएँगे। ड्राइंग सेक्शन में हम उसको ड्राई करने के बाद पॉलीमर फॉर्मिंग, पॉलीमर फॉर्मिंग का मतलब ये है कि यहाँ पर हमें अगर पैलेट फॉर्म में LDPE चाहिए तो हम उसके लिए क्या करेंगे, एक्सट्रूडर का यूज़ करेंगे, और अगर हमें पाउडर फॉर्म में चाहिए तो हम ग्राइंडर का यूज़ करेंगे और उसके बाद हम पैकेजिंग करते हैं। अगर हम बात करें HDPE फॉर्म करने की, तो जैसा मैंने बताया कि HDPE जो है जिगलर नाटा ने इसको फॉर्म किया था 1954 में, और उन्होंने एल्युमिनियम एल्काइल और मेटल ऑक्साइड आपके यूज़ किए थे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि एथिलीन के साथ में, एथिलीन के साथ में हम क्या करेंगे, यहाँ पर कैटलिस्ट जो यूज़ किए थे उनका यूज़ यूज़ करेंगे। एल्युमिनियम एल्काइल और टाइटेनियम क्लोराइड यहाँ पर हमें लिया है, और इसके हम कैटलिस्ट को क्या करेंगे, इस रिएक्टर में इसके साथ रिएक्शन कराएँगे। रिएक्शन जो हमारी होगी वो हाई टेम्परेचर और लो प्रेशर पर होगी। इसके बाद यहाँ से हमें HDPE फॉर्म होगा और उसके बाद फ्लैश ड्रम में जाएगा हमारा स्लरी, और स्लरी को हम फ्लैश ड्रम से फिर क्या करेंगे, फिल्टर फिल्ट्रेशन में ले जाएँगे, और यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको वाटर को रिमूव करेंगे और वेट पॉलीमर को जो है हम ड्राई करेंगे। ड्राई करने के बाद वापस एक्सट्रूडर या ग्राइंडर का यूज़ करके उसको पाउडर या पैलेट फॉर्म में पैकेजिंग करेंगे। इसके बाद बात करते हैं हम इसकी प्रॉपर्टीज़, LDPE और HDPE की प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है वो LDPE की 0.915 से 0.935 तक होती है। HDPE की स्पेसिफिक ग्रेविटी 0.941 से 0.967 रहती है। टेंसाइल स्ट्रेंथ जो है वो LDPE की 6.9 से 17.2 मेगापास्कल और HDPE की 18.6 से 30.3 मेगापास्कल रहती है। हार्डनेस की हम बात करें तो LDPE की हार्डनेस जो है वो डी फोर्टी फाइव सिक्सटी और HDPE की डी सिक्सटी से सेवेंटी तक रहती है। यहाँ पर डी जो है वो हार्डनेस को डिनोट करने का नंबर है, क्योंकि हार्डनेस की कोई यूनिट नहीं होती है, इसलिए इसको हम अल्फ़ाबेटिकली नंबर्स जो होते हैं हमारे डी आर के एम एन इस तरह से इनसे डिनोट करते हैं। नेक्स्ट हमारी प्रॉपर्टी है H D T. H D T यानी कि इसको हम हीट डिस्टॉर्शन टेम्परेचर बोलते हैं। हीट डिस्टॉर्शन टेम्परेचर में 1.82 मेगापास्कल लोड पर L D P 42 degree centigrade रहेगा एच डी टी टेम्परेचर इसका, और HDPE का हमारा 45 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। टी जी यानी कि glass transition temperature. Glass transition temperature हमारा क्या होता है कि किसी भी मटेरियल की वह स्टेट जहाँ पर वो ना तो लिक्विड फॉर्म में होगा और ना ही हमारा पूरी तरह से सॉलिड फॉर्म में होगा, तो वो हमारा कहलाता है ग्लास ट्रांजिशन टेम्परेचर। तो LDPE का ग्लास ट्रांजिशन टेम्परेचर जो है माइनस वन ट्वेंटी सिक्स और HDPE का भी जो है वो minus one twenty six near about रहता है। इसके बाद मेल्टिंग पॉइंट LDPE का जो है वो हमारा 106 से 112 डिग्री सेंटीग्रेड और HDPE का 135 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इसके बाद अब हम बात करेंगे application of HDPE and LDPE. Applications में बहुत सारे इसके एप्लीकेशंस हैं जिसमें हम इसका यूज़ करते हैं। यहाँ पर मैं आपको कुछ एप्लीकेशंस के बारे में बताता हूँ। केबल सीटिंग यहाँ पर जो होती है, केबल के जो ऊपर हम कोटिंग करते हैं उसमें हम इसका यूज़ करते हैं। इसके साथ ही green house film, green house में जो फिल्म से हम उसको कवर करते हैं लैंड को, उसको हम ग्रीन हाउस फिल्म कहते हैं। इसके बाद में बॉटल्स कैप, जो बॉटल्स होती हैं उनके जो कैप्स होते हैं बॉटल को सील करने के लिए, वो हमारे LDPE से बनाए जाते हैं। इसके बाद कंटेनर्स जो हैं, बड़े-बड़े कंटेनर्स जो होते हैं, या हमारे हम कह सकते हैं बकेट है, टब है, ये या डस्टबिन है, ये सब हमारे HDPE से बनते हैं। Blow moulding containers, blow moulding containers में यानी कि जो हमारे घर में किचन में जो यूज़ होती हैं या ऑयल जिसमें हम लेके आते हैं, वो हमारे कंटेनर्स जो हैं वो HDPE से बनते हैं। सूटकेस ये हमारे L D H D P से बनते हैं। वाटर टैंक HDPE से बनते हैं। इसके बाद कैरी बैग्स जो हैं वो हमारे LDPE या फिर LLDPE से बनते हैं। पैकेजिंग में हमारी LLDPE और LDPE ही यूज़ की जाती है।